भारतीय जनता पार्टी की कोर कमेटी की बैठक समाप्त हो गई है। आपको बता दें कि सवा सात बजे अमित शाह की अध्यक्षता में आयोजित ये बैठक यहाँ भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश मुख्यालय पर शुरू हुई थी और इस समय देख लीजिए आप, रात के एक बज के पाँच मिनट हो रहे हैं और सारे पदाधिकारी बाहर निकल रहे हैं। डिप्टी सीएम दिनेश शर्मा जी यहाँ पर आ गए हैं। सर, क्या रहा बैठक में आज?
ना ना बैठक <laughs> सामान्य लोग बैठना होता है।
सर, आज तो मैराथन बैठक हुई है करीब छः घंटे की।
नहीं नहीं कोई कोई बैठक नहीं होती बस कार्यरत है कहाँ कहाँ लोग गए कैसे कैसे।
कहाँ कहाँ के लोग आए थे सर?
नहीं बैठक में बस अपना दौरे क्या रहा क्या काम करना है कोरोना का स्वास्थ्य की चिंता विकास की चिंता ये सब चिंता होती है।
सर, आगे रैली भी है छः जनवरी को।
अभी डेट तय हो जाएगी फिर बताएँगे इसको। अभी डेट तय नहीं।
तो डिप्टी सीएम दिनेश शर्मा जी हमारे साथ थे। उन्होंने कहा कि डेट अभी तय हो जाएगी और बैठक में महत्वपूर्ण मुद्दों को लेकर जो चर्चा हुई है, कोरोना को लेकर चर्चा हुई है, कोरोना में आगे चुनाव की जो जनसभाएं हैं, सभाएं हैं, सम्मेलन हैं, कैसे होंगे, इस पर चर्चा हुई है और तमाम अन्य मुद्दे। आपको बता दें कि अवध क्षेत्र के अलावा इस बैठक में कानपुर और बुंदेलखंड क्षेत्र के भी तमाम पदाधिकारी शामिल थे। कोर कमेटी के सदस्यों के साथ ही यहाँ पर जो कानपुर क्षेत्र से सतीश महाना शामिल हुए थे, सत्यदेव पचौरी शामिल हुए थे, उसके अलावा तमाम पदाधिकारी शामिल हुए थे और बैठक में चर्चा हुई कि किस तरह से आगे चुनाव को प्रबंधन करना है, जो कोविड प्रोटोकॉल है उसका कैसे पालन किया जाएगा, सम्मेलन और रैलियां कैसे आयोजित की जाएंगी। हम कोशिश करते हैं बात करने की। हमारे साथ डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य जी हैं, अनुराग ठाकुर जी भी हैं यहाँ पे। सर, क्या रहा आज बैठक में?
जरा बात करें बात करें बात करें।
मेरे भाई बात कर रहे हैं ना।
तो यहाँ पर बैठक अभी खत्म हुई है, रात के लगभग एक बजकर पाँच मिनट हो रहा है और सभी जो बड़ी बड़े नेता हैं, वरिष्ठ पदाधिकारी हैं, वो सब एक एक करके बाहर निकल रहे हैं। आज की बैठक में सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा यही रहा है कि कोविड प्रबंधन कैसे हो, चुनाव की जो आगे रैलियां होनी है, जनसभा जो होनी है, जन विश्वास यात्रा भारतीय जनता पार्टी की चल रही है, वो जन विश्वास यात्रा 6 जनवरी को लखनऊ में ख़त्म होगी। तमाम जगहों से, अलग-अलग जगहों से यहाँ पर एक बड़ी रैली, महारैली आयोजित की जाएगी। उसको लेकर भी ये तय किया गया कि कैसे वो होगी। ये निर्णय अभी लिया गया है कि उस, उसमें कौन-कौन लोग होंगे, कितने लोग होंगे, क्या भीड़ कोविड प्रोटोकॉल के तहत वो भीड़ होगी या नहीं होगी। इस अवध क्षेत्र के और कानपुर बुंदेलखंड क्षेत्र के जो सीटों का मंथन है उसमें किसको टिकट दिया जाएगा, कितने लोग ऐसे हैं जिनके टिकट काटे जाएंगे, इस पर भी चर्चा की गई है। कैमरा से होगी प्रमोद के साथ विवेक त्रिपाठी, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।